Subscribe my channel and hit the bell icon.
एक बार फिर से स्वागत है फ्रेंड्स आपके अपने YouTube channel save to india में। फ्रेंड्स आज का टॉपिक है हमारा behaviour based safety, यानी behaviour based safety क्या है और अपने वर्क प्लेस पर कैसे इंप्लीमेंट करना है इसके बारे में देखेंगे। इसके क्या-क्या प्रोसीजर होते हैं इंप्लीमेंट करने के, क्या observation की क्या-क्या प्रोसीजर होते हैं वो देखेंगे। बहरहाल मैं काफ़ी दिनों से वीडियो नहीं ला रहा था, आप सोच रहे होंगे कि क्या हो गया था, तो मेरी तबीयत अचानक ख़राब हो गई थी इसलिए मैं वीडियो नहीं ला पा रहा था। तो आज हम देखेंगे टॉपिक डिफिनेशन देखेंगे, उसके बाद observation देखेंगे, बिहेवियर safety program देखेंगे, safety training देखेंगे और कैसे अप्लाई करेंगे इसका प्रोसेस देखेंगे। तो एक एक करके हम समझते हैं। सबसे पहले हम डिफिनेशन देख लेते हैं। तो बिहेवियर safety और behaviour based safety एक ऐसा प्रोसेस है जो management और एम्प्लॉय को सुरक्षा से संबंधित सुझाव देकर वर्क प्लेस पर कंप्लीट safety के बारे में सूचना देता है या सूचित करता है। कहने का मतलब है, या दूसरे शब्दों में कहा जाए तो behaviour based safety असुरक्षित व्यवहार पैटर्न को संशोधित करके यानी ऑब्जर्व करके एक सुरक्षित वातावरण को डेवलप करना होता है, उसी को हम behaviour based safety कहते हैं। Behaviour based safety में एक वर्कर का एक स्टाफ के साथ, एक स्टाफ का एक स्टाफ के साथ ओवरऑल वर्कर और management का क्या रिलेशन है वो behaviour based safety डिसाइड करता है। अब हम समझते हैं इसके अगले पॉइंट को, बिहेवियर safety observation और बिहेवियर observation के बारे में देखते हैं कि हम behaviour based safety का observation हम कैसे करते हैं और उसमें हम कैसे उसको कंप्लाई कर सकते हैं। तो behaviour based safety observation एक रिकॉर्ड observation होता है जो वर्कर की सुरक्षा में सुधार और रिस्क को कम करने के लिए किया जाता है। जैसे बिहेवियर safety observation में मैनेजर या कोई अन्य ऑब्जर्वर होता है जो सुधार में या सुरक्षा के सुधार के लिए नोट्स और सजेशन देता है और फिर उसको ऑब्जर्व करता है कि वो प्रॉपर तरीके से वर्क प्रोसीजर में फॉलो हो रहा है कि नहीं। बिहेवियर observation के दौरान यह देखा जाता है कि वर्कर जिस स्थान पे काम कर रहा है वहाँ संभावित जो खतरे हैं उसके साथ BBSO यानी behaviour based safety observation काम करने की आदत या एनवायरनमेंट के साथ जो ट्रेनिंग प्रोग्राम उसे दिया गया है वो प्रॉपर तरीके से पालन करते हुए कर रहा है कि नहीं। और ऑब्जर्वर का ये काम होता है कि इस बात की बारीकी से जांच करे कि वर्कर को जो ट्रेनिंग दिया गया है उस काम के साथ वर्कर वैसा बर्ताव कर रहा है कि नहीं। यदि नहीं कर रहा है तो उसे बिहेवियर safety observation के रूप में प्रारूप में तैयार करके उसे फिर से एक बार ट्रेनिंग देने की आवश्यकता होती है ताकि वो गलती दोबारा ना करे। अब हम देखते हैं अगले पॉइंट को, behaviour based safety program. जब किसी ऑर्गेनाइजेशन और कंपनी के अंदर behaviour safety program को संचालन किया जाता है या उसके अंदर आ, किसी ऑर्गेनाइजेशन में आ, कमियों को मानकीकृत, यानी जैसे हम किसी कमी के लिए एक मानक तैयार कर देते हैं कि अगर इस प्रकार से काम होंगे तो ये अनसेफ कहे जाएंगे या ये वर्क प्रोसीजर नहीं माने जाएंगे। तो अगर मानकीकृत तरीके से पकड़ा जाता है और इसे रिकॉर्ड के तौर पर रखा जाता है, जिसे हम safety मैनेजर या कोई हमारा जो हेड हो वो मूल्यांकन कर सके। Behaviour based safety programme अनिवार्य रूप से ऑर्गेनाइजेशन के अंदर safety observation को ट्रैक करने के लिए और उसके मापने के लिए उसकी पॉसिबिलिटी को कि कितना ज़्यादा है एक्सीडेंट या कंट्रोल करने के लिए इसके बारे में होता है। और behaviour based safety programme की वजह से हम अपने वर्कर को इन्फॉर्म करते हैं ताकि वो आगे आने वाले समय में काफ़ी सेफ तरीके से काम कर सके। Behaviour based safety training, जो safety प्रैक्टिस है उसे इम्प्रूव किया जाना चाहिए। इसके कारण ही कंपनी अक्सर अनसेफ प्रैक्टिस में सेफ प्रैक्टिस की दिशा में आगे बढ़ता है। जब कोई इमरजेंसी उत्पन्न होती है तो ऐसे में हताशा होने की ज़रूरत नहीं होती है, बल्कि इफेक्टिव मेथड से रिएक्ट करने की आवश्यकता होती है। कहने का मतलब है कि जब कोई भी अगर ऐसा काम आ जाए या कोई अन सिचुएशन इफेक्ट अगर क्रिएट हो जाते हैं तो आपको वहाँ से अपने प्रेजेंस ऑफ माइंड का यूज़ करना है, कोई भी हताहत नहीं होना है, जल्दीबाजी नहीं करना है। पॉजिटिव बिहेवियर के कारण ही एम्प्लॉय को पुरस्कृत करना भी चाहिए ताकि वो अपने एक्टिविटी में वो बदलाव ला सके। वर्क प्लेस पर बदलाव के कारण जो सुधार होते हैं उसको हमेशा ऑडिट करते रहना चाहिए और जो रूल्स इंप्लीमेंट किए जाते हैं उसको हमेशा देख रेख करना चाहिए। How to apply behaviour safety process, हम कैसे safety process को अप्लाई करेंगे? तो behaviour safety program से safety प्रैक्टिस इंप्रूव होता है व्यवहारिक बदलाव के कारण। यानी जब हम वर्कर को मोटिवेट करते हैं, उसको समझाते हैं कि हमारे लिए बिहेवियर क्यों ज़रूरी है, safety प्रैक्टिस क्यों ज़रूरी है, वो इसीलिए बदलाव होता है। एम्प्लॉय वर्कर्स के अंदर safety को लेकर जागरूकता आ जाती है और किसी भी संभावित खतरे से निपटने के लिए वो तैयार रहता है। जब हम किसी वर्कर को मोटिवेट करते हैं तो वो काफ़ी अंदर से तैयार रहता है किसी भी सिचुएशन से निपटने के लिए। किसी भी तरह का अगर इमरजेंसी आपके वर्क प्लेस पर उत्पन्न होती है तो उससे निपटने के लिए प्रभावी ढंग उसे पता हो या उसके बारे में उसको ट्रेनिंग दिया गया हो। जब वर्किंग साइट पर किसी भी तरह का परिवर्तन होता है तो बहुत ही प्रभावी ढंग से उसे चेंजिंग का रिव्यू मिल जाता है, या आपको उसे देख के और उसका रिव्यू करना चाहिए और हो सकता है तो उसे प्रभावी ढंग से चेंज भी करना चाहिए। सकारात्मकता व्यवहार करने वाले एम्प्लॉय का आसानी से पहचान कर लेना चाहिए और उसे किसी भी safety program में रिवॉर्ड देना चाहिए और उनको देखना चाहिए कि किसी भी प्रकार के किसी वर्कर के साथ भेदभाव वगैरह तो नहीं हो रहा है। What is a behaviour based safety checklist? अब अंत क्वेश्चन है और बहुत ही लाजवाब क्वेश्चन है कि behaviour based safety checklist क्या होता है। तो सबसे पहले जो क्रिटिकल प्रॉब्लम है उसको हमें पहचानने के लिए एक checklist बनानी पड़ती है और ताकि हम उसको प्राथमिकता दे पाएँ कि किस observation को हमको सबसे पहले कंप्लाई करना है। जो निगेटिव बिहेवियर का कारण बन रहे हैं उन संकेतों को पहचान करके निगेटिव बिहेवियर के रूट कॉज को पता करने के लिए हमें checklist की आवश्यकता पड़ती है। किसी भी निगेटिव बिहेवियर का रूट कॉज यदि पता चल जाता है तो उसके सॉल्यूशन को हमें डेवलप करना चाहिए अपने वर्क प्लेस पे।
प्रॉब्लम को शट आउट करने के लिए जो सबसे उपयोगी समाधान है उसको शॉर्टलिस्ट करना चाहिए और सबसे ज़्यादा जो प्रभावित है उसको सबसे पहले उसमें लिखना चाहिए, जो checklist हमारा बनता है उसमें। अगर किसी भी प्रकार का व्यवहारिक परिवर्तन करना चाहते हैं और प्लान में या वर्क प्लेस के किसी भी काम को लेके, तो उस प्लान को आपको विकसित करना चाहिए और इम्प्लीमेंटेशन करके उसे मेजर करना चाहिए। तो I hope आपने behaviour based safety को काफ़ी अच्छे से जाना है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू। चैनल।